तो दोस्तों क्या आप इलाइची का पौधा घर में उगाना चाहते हैं? तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि इलाइची का पौधा कैसे उगाया जाता है? इलाइची के पौधी को उगाने का एक आसान तरीका मैं बताने वाला हूँ सबसे पहले तो इलाइची का पौधा जो है इलाइची के सीट्स यानि इसके जो बीज होते हैं उससे कभी भी उगाया नहीं जा सकता क्योंकि जो इलाची के पौधी होते हैं और जो इसके seeds बनते हैं जहां पे इसका production होता है जहां से यह उगाया जाते हैं तो वहां लोग क्या करते हैं कि इसे जह जभ ये हरा हरा ही रहता है इसका seeds, तो उसे तोड़ कर और च्छाये में सुखा देते हैं जिससे होता जैसिे आप आप देख सकते हैं यह हमारे हाथ में इलाइची है और आप इसे एगर खोल कर देखेंगे तो जो इसके सीट्स हैं वो बिलकुल ही तयार नहीं हो पाते क्योंकि जो हैं जब तयार नहीं होते हैं जैसे हरा हरा ही होता है उसे तोड़कर छाय में सुखा देने से यह बिल्कुल मैच्यर नहीं हो पाता है तो आप अगर इसकी सीट्स को लगाएंगे अपने गमले में अपने कंटेनर में तो यह बिल्कुल ही उगेगा नहीं और आपका मेहनत जो है वो बेकार हो जाएगा तो आएए मैं कुछ ऐसे आसान तरीके बताऊंगा जिससे कि आप भी अपने घर में इलाइची के पोधे को उगा सकते हैं और इसके लुप्त उठा सकते हैं तो दोस्तों दुनिया में सबसे ज़्यादा इलाइची हमारे भारत मर्स में ही उगाया जाता है और इसे क्यून ओफ स्पाइस भी गाया जाता है क्योंकि जो इसका महक होता है यह बहुत ही खुसबुदार होता है और बहुत ही अच्छा होता है और यह मसालों में सबसे ज़्यादा लोग प्रिये होता है और यह जो हमारे भारत वर्स हैं उसमें सबसे ज़्यादा करनाटिका, केरला और टमिल नाडू में उगाया जाता है क्योंकि वहां का जलिवायू जो है, इलाइची के पौधे को उगाने के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है और वहाँ पे इलाइची जो है बहुत ही अच्छे से उगाया जा सकता है तो फ्रिंट्स आप देख सकते हैं कि ये जो है ये हमारे इलाइची का पौधा है जिसे कि मैंने आफ से 6 मेने पहले उगाया था और वो भी एक छोटे आकार के पौध हो से तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो इलाइची के पौधे होते हैं उसे कभी भी सीट्स के द्वारा नहीं उगाया जाते हैं क्योंकि ऐसे सीट्स जो होते हैं जो कि पूरी तरह नहीं पक पाते हैं वो पूरी तरह तयार नहीं हो पाते हैं आप जो हैं अगर seeds के द्वारा उगाना भी चाहते हैं तो आपको एक special seeds चाहिए जो की पूरी तरह से तयार हो जाते हैं उससे आप उगा सकते हैं लेकिन आपको मैं बताना चाहूंगा कि जो इलाची के पौधे होते हैं आप जो हैं उसके जो छोटे पौधे हैं उसे आप छानी से उगाया जा सकते हैं और एक पौधों से अनेक पौधे बनाया जासकते हैं तो नौस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यह जो हमारे इलाची के पौधे हैं यह बहुत ही अच्छे से growth कर रहे हैं क्योंकि यह जो पौधा होता है थोड़े जो गर्मी इसमें रहेंगे तो यह अच्छे से ग्रोथ करेंगे और मैं बताना चाहूंगा कि आप जो हैं इलाइची के पौधे को अपने पास की नरसरी से भी खरीद लें या तो इसे आप ऑनलाइन बहुत ही आसानी से पर्चेट कर सकते हैं यह बहुत ही कम दाम में ही आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा तो आप जरूर ही लगाएं आपके अपने घर में एक इलाइची का पौधा जो की बहुत ही आसानी से लगाया जा सकता है और इसकी केर करना भी बहुत ही असान है तो फिर मिलते हैं कुछ नई जानकारियों के साथ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप अ केरें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें तैंकी दोस्तों बाई बाई